आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, हमारा आज का क्वेश्चन है bud associated with the underground stem of potato is. हमें बताना है कि जो अंडरग्राउंड स्टेम ऑफ potato के अंदर जो बड होता है वो किससे एसोसिएटेड होता है, वो कौन सी, कौन सा बड होता है बेसिकली, एक्सिलरी, एपिकल, एडवेंटिशियस या इंटरनोडल। सबसे पहले हमें समझना चाहिए कि अंडरग्राउंड स्टेम ऑफ potato को क्या कहते हैं। अंडरग्राउंड स्टेम ऑफ potato को हम कहते हैं स्टेम ट्यूबर। क्या कहते हैं? स्टेम ट्यूबर। ये क्या होती है? ये ट्यूबरस टिप होती है of the underground branch. It occurs beneath the soil at any depth. ये सॉइल के नीचे होती है, सॉइल के नीचे होती है, किसी भी डेप्थ पे मिल सकती है आपको। जो एक्सिलरी ब्रांचेस होती हैं, एक्सिलरी ब्रांचेस जो होती हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, स्टोलॉन्स, ये क्या होती है? ये, ये प्रोड्यूस होती है नियर दी सॉइल सरफेस, जो सॉइल के अंदर ग्रो करती है। इनकी टिप स्वोलन बन जाती है due to accumulation of starch and proteins. हमने आपको बताया था पहले भी कि अंडरग्राउंड स्टेम अपने अंदर फूड स्टोरेज का काम भी करती है, तो ये एक्यूमुलेट करती है स्टार्च और प्रोटीन्स को। और ये किस में होता है? ये होता है आपका potato के अंदर। ठीक है, potato के अंदर क्या होता है, जो स्टेम नेचर होता है वो काफी एविडेंट होता है by the presence of eyes. उसमें क्या होते हैं, आईज प्रेजेंट होते हैं on its brownish corky surface. Each eye क्या होता है, एक पिट लाइक स्ट्रक्चर होता है और वो नोड को रिप्रेजेंट करता है। क्या करता है? It represents node. आप potato के ऊपर अगर देखें तो आपको ऐसी जो ये मार्क्स दिखते हैं, ये नोड्स होते हैं जिसमें से बड्स अराइज। अब अगर आप काफ़ी देर potato को रख देंगे तो उसमें से बड्स अराइज होने लग जाते हैं। सो ये क्या होती है, ये इसकी आई होती है जिसे हम, जो कि रिप्रेजेंट करता है नोड्स को। ठीक है, now axillary bud is situated in the pit of the eye. जो एक्सिलरी बड होता है वो पिट ऑफ द आई में लोकेटेड होता है आपका, इन केस ऑफ potato. ठीक है, सो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हुआ? That bud associated with the underground stem of potato is axillary bud. So right option is option 1.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।